नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों, ये अपडेट देने से पहले, जो कंटेंट है वो प्रोवाइड करने से पहले आप लोगों की जो बहुत सारे क्वेश्चंस थे उसका जवाब मैं दे दूं कि मैं कहाँ अवे था। तो भाई वैसे मैंने Telegram पे आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्म कर दिया है कि मैं कहाँ पर था, क्या दिक्कत मेरे साथ हो गई थी। यहाँ पर भी आप लोगों को बता दूँ, 14 डेज़ से हॉस्पिटल में एडमिट था। बहुत बेकार परिस्थिति से निकल के आप लोगों के सामने आया हूँ और आशा करता हूँ कि फ्यूचर में अब ये चीज़ मेरे साथ कभी ना हो। मैं प्रॉपर डिटेल्स तो आप लोगों को नहीं दे सकता कि एक्चुअल में क्या हुआ था, लेकिन अब रिकवरी हो गई है। और जैसे ही मैं डिस्चार्ज हुआ उसके आधे घंटे बाद मैंने Telegram पे आप लोगों को इन्फॉर्म किया। और ये वीडियो अभी रात में मैं बना रहा हूँ, आप मॉर्निंग में देख रहे हो। और मेरा आने के बाद मुझे लगा कि यार अंदर की जो मेरी आग है ना, उसे आप लोगों के सामने लेकर आना है। मैं आप लोगों को सब कुछ प्रोवाइड करूँगा क्योंकि NPCL एक ऐसी नौकरी है जिसमें हमने बच्चों को बहुत बार सफलता दिलाई है। इस बार भी हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो NPCL में रिक्रूटमेंट निकला है एक अच्छा खासा काउंट, इसमें बच्चों को हम सफलता दिलाएं। जितने भी नए बच्चे हमसे कनेक्ट होंगे, आप लोगों से रिक्वेस्ट है अपने दोस्तों के साथ चैनल को शेयर करें। बहुत ऑथेंटिक चैनल है। हम लोग कुछ समय से अवे थे, लेकिन हम एक ऐसा कंटेंट बच्चों को प्रोवाइड करते हैं जो बच्चों को सफलता दिलाता है। अब चलो बेकार की बातें छोड़ो, अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर। NPCL Rawat Bhata की तरफ से नौकरी आ गई है। पिछली कई अपडेट्स मैंने मिस की है तो उसको मिस ही रहने दो, आप लोगों को मिली गई होगी अन्य प्लेटफॉर्म से। अब जो कंटिन्यूसली आएगी उसकी जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे। एक और चीज़, डीआरडीओ ईयर एंड आने वाला है, वैकेंसी भी आने वाली है, पूरी जान लगा देंगे उसके लिए, ठीक है। मैं भी पूरी ताकत के साथ आप लोगों को इन्फॉर्म करूंगा, कंटेंट प्रोवाइड करूंगा। आप लोगों को मेरे कहीं पर चलना है और उसकी प्रिपरेशन करके उसको जो है कैसे न कैसे प्राप्त करना है। जैसे हमने पिछली बार सितंबर 10 में बच्चों को सफलता दिलाई थी, इस बार भी पूरी जान लगा देंगे आप लोगों की सफलता प्रोवाइड करवाने में। अब ये जो NPCL है, NPCL में देखो भाई, इसका फॉर्म 22 तारीख से चालू होगा अगस्त की। आज 8 तारीख हो गई है, 10-12 दिन बचे हैं, फॉर्म इसका हम फिल करेंगे। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं रिक्वेस्ट भी लेना शुरू कर दूं, जो बच्चे गांव देहात में रहते हैं, जिनके पास साइबर कैफ़े नहीं है, कोई फैसिलिटी नहीं है, दो व्यक्तियों को बिठा के उनके फॉर्म भी फिल करवाना शुरू कर दूं, ठीक है। और 11/9 तक आप लोग इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। अच्छा खासा यहाँ पर ITI वाले बच्चों के लिए मौका है। I would request कि आप लोग इसका फॉर्म फिल करें। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं।
इलेक्ट्रिशियन वैकेंसी का काउंट आप लोग देख सकते हैं, कुछ बैकलॉग वैकेंसी भी इंक्लूड की गई है। फिटर अच्छा खासा काउंट है। कैटेगरी वाइज आप लोग देख लेना। इस नोटिफिकेशन को मैं Telegram पे अभी सर्कुलेट कर दूंगा। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, उसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन, मशीनिस्टर है। अब देखो भाई, वेल्डर, मेरे पास NPCIL के स्टेज वन के पेपर पड़े, स्टेज वन का पूरा सिलेबस वाइज कंटेंट पड़ा है। उसके बाद मेरे पास फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट के Hand Written Notes पड़े जो आप लोगों को बहुत बहुत ही अच्छा स्कोर करके देंगे। हाँ, जो Hand Written Notes है वो हिंदी लैंग्वेज में और जो आप लोगों का स्टेज वन है वो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। मैंने सेपरेटली आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उससे भी जाकर ले सकते हैं। कोई परेशानी होती है, मेरा व्हाट्सअप नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिखेगा, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं आप लोगों को रिस्पॉन्ड कर दूंगा कि अब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोगों को समय समय पे अपडेट देना। उसके बाद एक कन्फ्यूज़न और रहेगी बच्चों के माइंड में कि सर वेल्डर तो एक साल की ट्रेड होती है और हमने NPCIL का नोटिफिकेशन देखा है, यहाँ पर दो साल की ट्रेड मांगी है, तो इसका क्या करें? तो भाई इस पर भी आप लोगों के लिए चर्चा करेंगे कैसे बच्चा इसमें अप्लाई कर सकता है। ठीक है, एक सौ छब्बीस पद हैं टोटल। उसके बाद हम नीचे बढ़ते हैं, नीचे आप लोगों को और इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और यहाँ पर ध्यान रखना स्टेज वन होता है, स्टेज टू, स्टेज टू तभी आप क्लियर जो है देंगे जब आप स्टेज वन क्लियर करेंगे। ठीक है, लेकिन कई बार पीछे देखा गया है जैसे बी आर सी में जो बच्चा स्टेज वन दे रहा है वो स्टेज टू भी दे रहा है और फिर जो है उसका स्किल टेस्ट हो रहा है। तो ये देखो, ये इन पे डिपेंड करता है। ठीक है, एटॉमिक एनर्जी का क्या क्राइटेरिया होगा वो उन पे डिपेंड करता है, लेकिन पेपर आपको स्टेज वन क्लियर करोगे तभी स्टेज टू के मार्क्स आप लोगों के जुड़ेंगे और आप लोग जो है आगे के स्किल टेस्ट के लिए जाएंगे। उसके बाद एज भी क्लियर कर देते हैं, यहाँ पर चौबीस साल तक मैक्सिमम आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया वाले बच्चों को मौका दिया है, एक अच्छा खासा मौका। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि भाई फॉर्म फिल करो, कहीं पे भी कंटेंट की कमी पड़ती है मेरी कोशिश रहेगी कि इलेक्ट्रिशियन का भी आप लोगों के लिए इस बार मैं पूरी जान लगा दूं आप लोगों के लिए अरेंज करने में, क्योंकि इलेक्ट्रिशियन का हमारे पास कंटेंट थोड़ा कम है बट जो है वो ऑथेंटिक है। ठीक है, बाकी आप देखो यहाँ पर आ, जो यहाँ पर आप लोगों की आईटीआई है, for trade for which the duration of the ITI course is less than two years the candidate shall have at least one year relevant working experience after completing of the course. अब अगर आप लोगों के पास एक साल का एक्सपीरियंस नहीं है तो आप अप्रेंटिस के बेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया होगा, क्योंकि एक रूल आया था, रूल के बेसिस पे ही आपको मैंने बता दिया। आप बोलोगे तो एक और बार रूल आपको समझा दूंगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों का टेंथ पास क्लियर होना चाहिए और मैथ्स और साइंस का सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, तब आप लोग अप्लाई करेंगे इसमें, ठीक है। ये कंडीशन है पचास परसेंट मार्क्स के साथ। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों का एसएससी में इंग्लिश लैंग्वेज भी आपके पास होने चाहिए, ठीक है, एक सब्जेक्ट, तब जाके आप लोग अप्लाई करेंगे। कुछ ही हाइट का क्राइटेरिया भी देता है, वेट का भी देता है। तो 160 सेंटीमीटर आप लोगों की हाइट होनी चाहिए, वेट आप लोगों का 45.5 केजी होना चाहिए। लड़कियां भी अप्लाई कर सकती है, कोई मनाही नहीं है, कोई कुछ नहीं है, लड़कियां भी अप्लाई करेंगी। इसमें सैलरी स्ट्रक्चर आप लोगों का अच्छा होता है, तो जो अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो एक अच्छा खासा पे आउट आप लोगों को मिलता है। एज 18 से 24 साल तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और रिलैक्सेशन जो मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा। बाकी बातें हम लोग आप लोगों के लिए करेंगे जो आप लोगों की 22 तारीख आएगी। और यहाँ पर ये जो है ना, ये स्टेज वन का पार्ट है, यही आप लोगों का डिसाइड करेगा कि आप स्टेज टू में जाएंगे या नहीं जाएंगे। कई बार मैंने बोला कि स्टेज टू हर व्यक्ति को देने, दिया जाता है, तो ये डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है। लेकिन पहले जो क्राइटेरिया था वो मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप स्टेज वन क्लियर करते हैं तो ही आप स्टेज टू में पहुँचेंगे। स्टेज वन जो है आप लोगों का पचास नंबर का होता है और स्टेज टू आप लोगों को सब कुछ यहाँ पे दिख जाएगा। NPCL में हमने महारत हासिल की हुई है, बस मुझे इतना पता है। इसरो और आपका डीआरडीओ, बीआरसी में हमने पूरी कोशिश करी आपको अच्छे अंक प्राप्त हों, तो इसमें हम पूरी जान आप लोगों के लिए लगा देंगे। जो कंटेंट है डिस्क्रिप्शन देखिए, अलग-अलग कंटेंट आपको मिलेगा, एप्लीकेशन भी दिख जाएगी, वहाँ से भी जाके ले सकते हैं। और स्टेज वन का आप लोग ले लीजिए, क्योंकि स्टेज वन आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। और फिटर टर्नर मशीनिस्ट वाले बच्चे स्टेज टू के लिए अपने Hand Written Notes ले लीजिए, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, अब डेली बेसिस पे आपको कंटेंट देखने को मिलेगा। इस ऑफिशियल नोटिस को मैं आप लोगों को Telegram पे दे दूंगा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।